अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा आप किस तरह जो है conversion api को यूज़ कर सकते हैं, किस तरह से उसे अपनी वेबसाइट पे इंस्टॉल कर सकते हैं और ये किस तरह से जो है Facebook Pixel से डिफरेंस है और किस तरह से जो है हमें एक्यूरेट डाटा देता है, एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट डाटा देता है जिससे जो हम अपने एड्स को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं, उसे अपने एड्स को जो उसे ट्रैक कर सकते हैं, अपनी ऑडियंस को, अपने एड्स की अच्छी परफॉर्मेंस हम ला सकते हैं। तो इस वीडियो को आपने पूरा देखना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे कहूँगा अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और मेरे पूरे चैनल पे जो आपको फेसबुक से रिलेटेड वीडियोस मिलेंगे। अगर आपको कोई दोस्त जो को फेसबुक मार्केटिंग सीखना चाह रहा हो, बिगिनर हो, अपने लेवल पे हो, तो आप उससे इसे रिकमेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस चैनल को आपने लाइक ज़रूर करना है, इस वीडियो को भी आपने ज़रूर लाइक करना है और आपने अप्रिशिएट ज़रूर करना है इसमें, ठीक है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखें दोस्तों, जो conversion api होता है ना, वो एक फेसबुक बिजनेस टूल है, ठीक है, जिसका काम जो है वेबसाइट का जो डाटा है डायरेक्ट फेसबुक की तरफ भेजना, सर्वर सर्वर से लेके डायरेक्ट फेसबुक की तरफ भेजना होता है, चाहे वो वेबसाइट का डाटा हो, चाहे ऑफलाइन इवेंट्स जो होते हैं उसका डाटा हो, ठीक है। और ये जो है conversion API Facebook Pixel के साथ जो है मिलके अपनी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करता है, उसकी परफॉर्मेंस को, और Facebook ads कैंपेन के मेजरमेंट में बहुत हेल्प करता है। अब मैं आपको सिंपल एक लैंग्वेज में बताऊंगा क्योंकि ये तो एक गूगल की डेफिनेशन थी, ठीक है, तो जिसको समझ आ गई तो वो तो ठीक है, लेकिन मैं आपको एक सिंपल लैंग्वेज में आपको ज़रूर समझाऊंगा। देखिए दोस्तों, जो पिक्सल होता है ना, वो आपके ब्राउज़र बेस पे ट्रैकिंग करता है। ब्राउज़र बेस मन के आपका गूगल क्रोम हो गया, फायरफॉक्स हो गया, मोजिला हो गया, या दूसरे जितने भी आपके ब्राउज़र हैं, ठीक है, वो उनकी बेस पे जो है पिक्सल आपके ट्रैकिंग करता है आपके ऑडियंस की। लेकिन जो conversion api वो सर्वर सर्वर की बेस पे करता है। सर्वर जो होता है वो ब्राउज़र की भी बैकएंड पे होता है। मीन के आप जो है अगर एक्यूरेट डाटा लेना चाहते हैं तो आप ब्राउज़र सर्वर बेस से आप एक्यूरेट ले सकते हैं। ब्राउज़र बेस पे काफ़ी लिमिटेशन होते हैं, काफ़ी वो डिवाइसेस का आ जाता है, इसमें मसला आ जाता है, ठीक है, कि कुछ डिवाइसेस होती हैं वो आपको अलाउ कर देती हैं जिससे जो है आप ट्रैकिंग कर सकते हैं, पिक्सल उनके ट्रैकिंग कर सकते हैं। कुछ एक्स एक्सटेंशन होती हैं जिसकी वजह से पिक्सल वर्क करना छोड़ देता है। तो इस वजह से ब्राउज़र बेस पे ना काफ़ी प्रॉब्लम्स होती हैं ऑडियंस को ठीक से करेक्ट एक्यूरेट ट्रैक करने के लिए। तो इस वजह से जो है फेसबुक ने conversion api को इंट्रोड्यूस करवाया था कुछ महीने पहले, तो जिसका काम था कि वो सर्वर बेस पे आपकी ऑडियंस को ट्रैक कर सके। जिस तरह ये इंस्टाग्राम में दिखा, सॉरी, जिसमें ये एक पिक्चर में दिखाया गया कि एक वेबसाइट है, ठीक है, उस पर पिक्सल इंस्टॉल है। जब पिक्सल जो है हमारे फेसबुक की तरफ जो इन्फॉर्मेशन सेंड करने लगता है तो उसमें काफ़ी रुकावट्स आती हैं, जिसमें जो है उनका हो सकता है कि वो ब्राउज़र पे एड ब्लॉकर इंस्टॉल हो। एड ब्लॉकर इंस्टॉल होने की वजह से आपका पिक्सल ट्रिगर ही ना हो, जिससे आपकी ना कोई कस्टम ऑडियंस बन सकती है, ना ही लुक अलाइक ऑडियंस बन सकती है। लेकिन अगर आपने उसी वेबसाइट पे conversion api लगाया होगा तो आपका जो डाटा है वो डायरेक्ट फे सर्वर से होके आपके जो है यहाँ पे Facebook business manager में आ जाएगा, एड मैनेजर में आ जाएगा, ठीक है। तो ये फ़ायदा होता है conversion api का कि आपका डायरेक्ट जो डाटा होता है वो फेस सर्वर से लेके फेसबुक की तरफ आ जाएगा। लेकिन अगर आप पिक्सल इंस्टॉल करते हैं, पिक्सल इंस्टॉल करना चाहिए, ये नहीं कह रहा कि मैं आप ना करें, लेकिन पिक्सल के जो डाटा होता है वो हो सकता है एक्यूरेट ना हो, कभी-कभी नहीं भी एक्यूरेट होता, लेकिन जो के, के conversion api के थ्रू हमें मिलेगा वो बिल्कुल एक्यूरेट होगा और बेस्ट डाटा होगा हमारे पास। तो जो पिक्सल वर्क क्यों करना छोड़ देता है, एक इसकी रीज़न ये हो सकती है कि हो सकता है कि लोगों ने जो आपकी ऑडियंस आपके विज़िट करती है आपकी वेबसाइट पे, तो उसने ऐड ब्लॉकर यूज़ किया हो। जो ऐड ब्लॉकर यूज़ किया जाता है उससे जो है आपका पिक्सल ट्रिगर नहीं होता, ना आपकी कस्टम ऑडियंस बनेगी, ना आपकी लुकलाइक ऑडियंस बनेगी, ना ही पिक्सल कोई डाटा आपको प्रोवाइड करेगा। इसके अलावा ब्राउज़र की प्राइवेसी सेटिंग्स होती हैं जिसमें चेंज करके आप जो है चेंजिंग कर दो तो पिक्सल कभी भी ये ट्रिगर नहीं होगा, ठीक है। तो ये भी मसला हो सकता है। इसके अलावा जो है गूगल ने इंट्रोड्यूस करवाया कि वो इस साल या अगले साल जो है कुकीज़ को रिमूव करने वाला है, लेकिन जो पिक्सल है वो कुकीज़ के साथ मिलके काम करता है, ठीक है। तो जब गूगल चेंजिंग करेगा तो ऑब्वियसली के पिक्सल पे इम्पैक्ट पड़ेगा, हमारी और हमारी एडवर्टाइजिंग पे इम्पैक्ट पड़ेगा, तो हम ठीक से डाटा नहीं ले पाएंगे फेसबुक से। इसलिए भी हमें conversion api यूज़ करना चाहिए। जब से आईओएस अपडेट आया इसने हमारी जो है एडवर्टाइज पे बहुत बुरा इम्पैक्ट हुआ है। अगर आपको नहीं पता कि आईओएस अपडेट्स क्या हैं तो आप मेरे चैनल पे जाके आप वीडियोस देख सकते हैं जिसमें मैंने आपको conversion api के बारे में बताया हुआ है। तो इसमें मैं आपको बता भी देता हूँ कहाँ ये रही। अगर आप ये वीडियोस देखते हैं आपको पता चल जाएगा conversion api क्या होता है, ठीक है, आ, उसके क्या इम्पैक्ट है हमारे एडवर्टाइजिंग पे। उसके बाद ये है कि एप्पल भी है अपने, उसने एक प्राइवेसी पॉलिसीज़ चेंज करनी है, ठीक है। आ, उसने बहुत जल्दी फेसबुक को तो नोटिफिकेशन दे दी है कि हम बहुत जल्दी ये चेंज करने वाले हैं। तो उस बेस के लिए भी, उस प्रॉब्लम से बचने के लिए भी आपकी वेबसाइट पे conversion api होना बहुत ज़रूरी है, जिससे जो आप एक्यूरेट डाटा ले सकते हैं। तो ये था conversion api. अगर आपको समझ आ गया होगा तो ठीक है, अगर नहीं आया तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अब मैं जो आपको बता देता हूँ प्रैक्टिकली किस तरह आप इसे कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपने जाना अपने इवेंट मैनेजर में। इवेंट मैनेजर में होने के बाद आपका जो पिक्सल है, पिक्सल आपकी वेबसाइट पे इंस्टॉल होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आपका डोमेन वेरीफाई होना बहुत ज़रूरी है। अगर डोमेन वेरीफाई नहीं है तो आप मेरी यहाँ पे देख सकते हैं कि डोमेन किस तरह वेरीफाई करते हैं। ये मैंने वीडियो बनाई हुई है, इस पर आप डोमेन वेरीफाई कर सकते हैं, पिक्सल भी इंस्टॉल कर सकते हैं किस तरह मैंने किया हुआ है। उसके बाद आप जो है अपने बिज़नेस को वेरीफाई भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपने देख लेना है। उसके बाद जो आपने अपने इवेंट मैनेजर में आना है और conversion api को इंस्टॉल करने के लिए आपने जाना है अपनी सेटिंग में। यहाँ से आपने वो पिक्सल सेलेक्ट कर लेना जो कि आपने वेबसाइट पे इंस्टॉल किया होगा। उसके बाद आपने आना है नीचे, तो ये conversion api है, ठीक है। यहाँ से आपने गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है।
जब आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे आपके पास नए ऑप्शन आ जाएंगे। ये यहाँ से आपने जाना है कंटिन्यू पे, कंटिन्यू, क्योंकि मैंने पहले से बनाया हुआ इवेंट, सेलेक्ट इवेंट्स, यहाँ आपके पास इवेंट्स आ जाते हैं। लाइक मैं और कर देता हूँ, लाइक ये इस तरह से मैंने एक इवेंट सेलेक्ट किया हुआ है, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। आप यहाँ से इंडस्ट्री सेलेक्ट करें, किस इंडस्ट्री के लिए आपको इवेंट्स चाहिए, ठीक है, ऑटोमोटिव है, ट्रैवल है, कोई भी है, ठीक है, उसमें से आपने सेलेक्ट कर लेने हैं, रियल एस्टेट सेलेक्ट कर लेना है फॉर एग्जांपल। यहाँ से आपने कोई भी इवेंट को आप सेलेक्ट कर लेना है, इवेंट लाइक आप कंप्लीट रजिस्ट्रेशन कर लें, तो आप ज़्यादा भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपने इवेंट्स डिटेल पैरामीटर्स, मतलब पैरामीटर्स जिस जो कि इवेंट्स को मज़ीद एक्सप्लेन करते हैं पैरामीटर्स, तो वो आपने देखना है। तो उसके लिए आप, मैं जो रिकमेंड करूँगा आपका इवेंट आईडी आप सेलेक्ट कर लें, ठीक है, और इवेंट सोर्स यूआरएल, यूआरएल मतलब कि किस यूआरएल से या किस फिर गूगल के किस पेज से जो है ये इवेंट विज़िट किया गया है आपकी वेबसाइट से, जिसकी वजह से जो है ये ट्रिगर हुआ है। उसके बाद हर चीज़ की एक इवेंट आईडी होती है, इवेंट आईडी आप ये ज़रूर सेलेक्ट करें। इवेंट आईडी आपकी डिफ्रेंशिएशन करने में हेल्प करेगी कि जो आपके ब्राउज़र से इवेंट ट्रैक हो रहे हैं या आपके जो सर्वर से हो रहे हैं उनकी आईडी सेम है या नहीं है, तो इस वजह से आपकी इवेंट आईडी होना बहुत ज़रूरी है। आप इसको यहाँ से ये सेलेक्ट कर लें और यहाँ से ये सेलेक्ट कर लें। उसके बाद आपने ये इन्फॉर्मेशन बतानी है कि गूगल को, सॉरी फेसबुक को, कि आप जो है जो डाटा सर्वर से ले रहे हैं, जो आप डाटा उधर से ले रहे हैं पिक्सल वाली साइट से, तो उसके फेसबुक की जो प्रोफाइल्स हैं, जो फेसबुक पे लोग आपके हैं, उनकी किस चीज़ के साथ मैच होना चाहिए। मेन के जो फर्स्ट नेम हो आपकी प्रोफाइल, जो आपका विजिटर आपकी वेबसाइट पे विजिट करेगा उसका फर्स्ट नेम मैच होना चाहिए, उसका फ़ोन नेम फ़ोन नंबर मैच होना चाहिए, उसका कंट्री मैच होना चाहिए, किस कंट्री से आ, किस कंट्री का है वो, ठीक है, उसकी जो उसने जिस ब्राउज़र को यूज़ किया वो किस कंट्री में रन हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन होती है जो कि फेसबुक को चाहिए होता है कि वो मैचिंग करे, जिससे आपको एक्यूरेट डाटा दे। तो ये आपने कर लेना है। इसके बाद आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ये आपको बता रहे हैं, ठीक है, इवेंट्स पैरामीटर ये सारे, तो आपने कर लेना है, सेटअप कर लेना। तो वो कह रहे हैं कि हम replace the setup previous setup, तो आप अगर आप, मेरा तो पहले से है इस वजह से मैं रिप्लेस कर रहा हूँ, लेकिन अगर आपका तो न्यू होगा तो आप कर सकते हैं, ठीक है, आपका ये ऑप्शन नहीं आएगा रिप्लेस वाला। उसके बाद आप जो है सेंड इंस्ट्रक्शन, यहाँ आप जो है आपका ईमेल सेंड हो जाएगा, जिसको आप ईमेल दिया होगा आपके डेवलपर के पास ईमेल सेंड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ आप इसको सेंड करेंगे तो ये जो है आपके उसके पास चला जाएगा, लेकिन मैं नहीं करना चाहता, ठीक है। तो मैं यहाँ से कर देता हूँ फिनिश, मैं खुद कर सकता हूँ, मैनुअली मैं करूँगा, ठीक है। तो ये हो गया फिनिश। अब हमें जो वेबसाइट पे जाना है, अपनी वेबसाइट पे हमने इंस्टॉल करना है, हमारा प्लगइन इंस्टॉल करना है जो है पिक्सल योर साइट। मैं यहाँ पे भी दिखा देता हूँ, इंस्टॉल प्लगइन पे आपने जाना है, यहाँ आपने इंस्टॉल करना है plugin install pixel your site, ये प्लगइन आपने ये इंस्टॉल करना है। थोड़ा नेट की स्पीड स्लो है जिस वजह से लॉगिन इंटरफेस चेंज होने में थोड़ा टाइम लग रहा है, तो आप थोड़ा सा वेट कर लें। हाँ ये आ गया, मैं यहाँ से आपको दिखा देता हूँ। ये पिक्सल योर साइट ये प्लगइन होता है, ये आपने सर्च कर लेना है यहाँ पे। जब आप इंस्टॉल करने लगेंगे तो यहाँ आपने ऐड न्यू पे क्लिक करना है। ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके पास ऑप्शन आ जाएगा इंस्टॉल करने का। यहाँ आपने सर्च कर लेना है पिक्सल योर साइट, जिस तरह ये मैंने सर्च किया हुआ है पिक्सल योर साइट आपने लिखना है और आपके पास आ जाएगा। क्योंकि मैंने पहले से इंस्टॉल किया हुआ है तो मेरे पास एक्टिव लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। आपने इंस्टॉल कर लेना है, उसके बाद आपने यहाँ आना है, नीचे आपके पास आ जाए। डैशबोर्ड में आने के बाद pixel your site, pixel your site के डैशबोर्ड में आने के बाद आप इसे जो है कनेक्ट कर सकते हैं, आप गूगल एनालिटिक्स से कर सकते हैं और भी काफ़ी ऑप्शन है, लेकिन आपने फेसबुक के साथ करना है तो यहाँ क्लिक सेटिंग करें, ये आपने इनेबल कर देना है, यह आप ऑप्शन, ठीक है। यहाँ आपने पिक्सल की आईडी देनी है, पिक्सल की आईडी किस तरह मिलेगी, यहाँ आपने जाना है और यहाँ आपकी पिक्सल की आईडी दी हुई है, ठीक है। ये आपने पिक्सल की आईडी कॉपी करनी है और यहाँ आपने दे देनी है। उसके बाद वो आपसे मांग रहे हैं कि conversion api का जो कोड है वो हमें चाहिए, ठीक है। तो वो आप सिंपल वो आप यहाँ जाएँ और जिस तरह मैंने पहले आपको बताया था आप सेटिंग में जाएँ। सेटिंग में जाने के बाद आपने जो है यहाँ दिया हुआ है जनरेट एक्स एक्स टोकन, ठीक है। ये आपने एक्स एक्स टोकन लेना है, यहाँ से आपको टोकन दिया जाएगा, आपने कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपने आना है यहाँ पे और यहाँ पे आपने पेस्ट कर देना है, यहाँ पे इस जगह पे आपने पेस्ट कर देना। वो पेस्ट करने के बाद यहाँ आपने ये क्लिक लाजमी करना है, ये ब्लू टिक। उसके बाद आपने आ जाना नीचे और आपने कर देना है सेव सेटिंग। जब आप सेव सेटिंग करेंगे तो आपका जो conversion api वो आपका वेबसाइट पे इंस्टॉल हो गया करेक्टली, ठीक है।